हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Mumbai Kitchen में आपका बहुत बहुत दिल से स्वागत है। आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ एक बहुत ही सिंपल सी poha की रेसिपी जो बिना गैस के बनती है और Maggie से भी कम टाइम में, यानी दो मिनट में आप इसे बना सकते हो। ये डिश maharashtra के kokan साइड की बहुत ही फेमस डिश है। इसे बनाने के लिए जनरली पतला poha यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आपके पास नॉर्मल poha है तो आप उससे भी इसे बना सकते हैं। करीबन दो कप मैंने लिया हुआ है। उसके बाद हमें चाहिए आधा कद्दूकस किया हुआ नारियल। आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड है कितना आपको लेना है। एक मीडियम कट किया हुआ प्याज, आधा बारीक कट किया हुआ टमाटर, थोड़ा सा चॉप किया हुआ धनिया और एक से दो हरी मिर्चें। ये सारी चीज़ें आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड है, आपको कितना चाहिए, कितना स्पाइसी चाहिए, कितना कम स्पाइसी चाहिए। इस सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है poha में। इसका कोई ऐसा परफेक्ट मेजरमेंट नहीं है, आपके टेस्ट के अनुसार आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसमें हम डालेंगे बहुत ही थोड़ी सी शक्कर, आपको नहीं पसंद है तो आप नहीं डालें। स्वाद के अनुसार नमक। और इन सारी चीज़ों को हमें हाथ से ही अच्छे से मिक्स कर लेना है, स्पून नहीं यूज़ करना है। जितना अच्छे से हाथ से आप इसे मिक्स करोगे, poha उसका टोमेटो का और अनियन का मॉइस्चर अच्छे से सोक कर लेगा और अच्छा सॉफ्ट बनेगा। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल, बहुत ही थोड़ा डालना है, स्प्लैश। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि देखिए इस तरह से तेल का, प्याज का और टमाटर का मॉइस्चर poha एब्जॉर्ब कर लेता है और बहुत ही सॉफ्ट टेस्टी बनता है। बस बन गए हमारे poha. बहुत ही आसान है ना इसे बनाना, कोई भी बैचलर भी आसानी से बना सकता है जिसको कुकिंग ज़्यादा नहीं आती है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो Mumbai Kitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे के रेड सब्सक्राइब आइकॉन पे क्लिक करें, बाजू में आने वाले बेल के आइकॉन पे भी क्लिक करें। Thank you.